हेलो स्टुएंट्स, लास्ट टॉपिक जो हमने डिस्कस किया, वो था एसेडी करेक्टर आफ कार्बोकसलिक एसिड का, तीक है उसी सेक्शन को कंटीन्यू कर रहे हैं, एसेडी करेक्टर पे बात करते हैं कि effect of substituents क्या है, what is the effect of substituent on acidic character तो अगर हम effect of substituent देखना चाहते हैं acidic character के उपर तो उसके लिए हमें सबसे पहले कुछ points को ध्यान रखना होगा और वो points हमारे लिए क्या है उन points की हम बात कर लेते तो सबसे पहला जो section है जो सबसे पहला point है जिसको मैं यहां discuss करना चाहूँगा वो है if electron withdrawing group if electron withdrawing group is attached to carboxylic acid then acidic character will increase the acidic character will increase अगर इलेक्ट्रों विड्ड्रों ग्रूइंग ग्रूप अच्छा है अगर इलेक्ट्रों विड्ड्रों ग्रूइंग ग्रूप प्रेजेंट है कार्बॉक्सलिक एसिद के साथ तो एसिदी क्रेक्टर इंक्रीज करेगा लेकिन अगर इलेक्ट्रों डोनेटिंग ग्रूप लेकिन बात यह है meiely कि वहाँ पर किस तरह से हम देखें कि यह ग्रूप अपने अपने वर्क करते हैं कि अगर electron डोनेटिng ग्रूप अटाच हो जाए तो वो किस तरह से वรक करेगा या किस तरह से यह S-D character को increase या फिर decrease कर देते हैं तो उसी चीज़ के लिए बात कर लेते हैं इन दोनों ही sections को हम यहां पर study करने वाले हैं कुछ examples भी हम लेंगे तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि if suppose electron withdrawing group is attached तो carboxylate है यह एक तरह से हमारे पस तो electron withdrawing group क्या करेगा electron withdrawing group का काम है electrons को अपनी तरफ attract करना तो electron withdrawing group अपनी तरफ electrons को attract करेगा and because of this ठीक है हम लिख देते हैं electron withdrawing group disperse the negative charge on the carboxylate ion and stabilize it और क्या करेगा carboxylate को और ज़्यादा stable करतेगा तो जो negative charge है इसको मैं इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकता हूं कि electron withdrawing group attached है तो जो negative charge होगा that will disperse between these two oxygen और हमने पहले भी study किया कि जितना ज़्यादा dispersal होगा negative charge का between the oxygen उतना ज़्यादा वो क्या करेगा उसे stabilize करेगा and increase the acidic character और यहाँ पर acidic character increase हो जाएगा ठीक है कुछ example लेकर हम यहाँ पर बात करते हैं example लेने से कुछ जादा आची तरह से हमें clear हो जाएगा कि electron withdrawing group का mainly क्या effect है उसके बाद electron donating group की हम बात करेंगे ठीक है सबसे पहले बात कर लेते हैं electron withdrawing group के लिए तो यहाँ कुछ example हम choose करें electron withdrawing group के लिए example strength में लिख देता हूँ कि electron withdrawing group का strength क्या क्या है किस तरह से electrons को वो withdraw करता है तो electron withdrawing group which increase the strength थोड़ा comparison करना हमारे लिए easy हो जाएगा तो हमने फिनाइल group लिया फिनाइल से ज्यादा कौन है ID नहीं है हमारे पास then we have BR then we have CL then we have F we have CN we have NO2 we have CF3 तो एक्जांपल वही से start करते है कि हमारे पास carboxylic acid present है और उसके साथ attach है CF3 तो इसको अगर मुझे नेम करना हो तो मैं नेम कर सकता हूं Trifluoroacetic acid क्योंकि तीन फ्लोरिन वहाँ पर attach है तो इसलिए हम कह सकते है Trifluoroacetic acid तो यहां जो यह तीनो फ्लोरिन प्रेजेम वह elektrons को अपनी तरफ फिड्रोय करेंगे यह यह हम बात यहां कर सकते हैं-IS a the effect का कि जो F Aha प्रेजेंत है be the तो माइनस आइफेक्ट जादा होगा और माइनस आइफेक्ट जादा होगा इलेक्रों को अपनी तरफ विड्रॉव करेंगे फ्रॉम इस कार्बन मेरे फ्रम दा włas तो जब यहां से हम विड्रो होने की बात करें due to minus i effect जो effect इस oxygen की उपर पड़ेगा the electron density will be less on the oxygen so the bond between the oxygen and the hydrogen become weak ठीक है यह bond क्या हो जाएगा bond become weak and release of h atom become easy तो यहां पर minus i effect जादा है और minus i effect जादा होने की वज़े से जो h का release है वो भी जादा जल्दी होगा और जितना जल्दी hydrogen जाएगा इसका मतलब यहां पर acid character उतना ही जादा होगा ठीक है acid character उतना ही जादा होगा अब इसी example को हम compare कर लेते एक दूसरे example के साथ यहां हम क्या करें cf2 यूज करें इसका मतलब हमने क्या किया पहले तीन fluorine हमने यूज किया थे वह हमने क्या किया दो fluorine का यहां पर यूज कर लिया कार्वॉक्सली को हमारे पास प्रेजेंट है अभी भी f क्या करेगा माइनस आई इफेक्ट शो करेगा अभी भी वही सेम डिसकेशन हमारे पास होगा कि oxygen hydrogen bond weak हो जाएगा due to the minus i effect of f लेकिन जो acid जो acidic करेक्टर होगा cf3 के case में जादा होगा in comparison to cf2 क्योंकि यहां पर दो fluorine attach है जबकि इस example में हमारे पास तीन fluorine attach थे तो तीन fluorine carbon के साथ attach है इसका मतलब minus i effect जादा है tri-fluoroacetic acid में in comparison to di-fluoroacetic acid तो जितना ज्यादा minus i effect होगा उतना ही ज्यादा यहां पर acidic character होगा तो इस तरह से हमारे यहां पर discussion होगा इस तरह से हम electron withdrawing group की बात करते हैं और ज्यादा तर जो questions हमारे पास यहां आते हैं वो arrangement के question होगे that arrange these substances according to their increasing acidic character or decreasing acidic character तो electron withdrawing group के बाद हम बात करते हैं electron donating group की वहां से हमें काफी साही चीज़े clear हो गई होगी तो इसलिए यहां पर हमने electron donating group के लिए कहा कि electron donating group क्या करते हैं they intensify the negative charge intensify का मतलब होता है कि बढ़ा देना ठीक है अब कार्बॉक्सिलेट की अगर बात करें तो कार्बॉक्सिलेट में oxygen जो है already negatively charged है यह negative charge है हमने resonating structure को study किया कार्बॉक्सिलेट के वो already क्या है disperse हो रहा है between these two oxygen तो stabilize करता है अपने आपको लेकिन अगर यहां एक electron donating group attach हो जाए तो electron donating क्या करेगा donate करेगा electrons और donate करने की वजए से और ज़्यादा negative charge बढ़ा देगा यहां पर oxygen के उपर इसका मतलब लिखा गया intensify the negative charge बढ़ गया negative charge और भी ज़्यादा हो गया तो जितना ज़्यादा intensify होता चला जाएगा negative charge carboxylate ion destabilize हो जाएगा अब वो stable नहीं रहेगा वो destabilize हो गया क्योंकि इतना ज़्यादा negative charge उसके उपर हो जाता है and that's why it decreases its acidic character इसलिए जो acidic strength है जो acidic character है वो decrease करेगा इसका मतलब electron donating group क्या करता है intensify करता है negative charge हो अधा carboxylate ion destabilize it and decrease its acidic character हमने यहाँ पर order लिख दिया कि plus eye effect किस तरह से increase करता है तो जैसे जैसे alkyl group जो methyl group है जितने ज़्यादा increase करता चला जाएगा उतना ही ज़्यादा plus eye effect increase करेगा और plus eye effect जितना ज़्यादा होगा acidic character उतना ही कम होता चला जाएगा ठीक है एक example लेके इसको discuss करते हैं अभी तो यहाँ देखो यहाँ हमने एक example choose कर लिया जहाँ हम show करना चाते हैं plus eye effect की वज़े से acidic character किस तरह से decrease करता है तो यहाँ देखो हमने formic acid को लिया, acetic acid और propanoic acid को लिया अगर मैं बात करूँ formic acid की तो formic acid में c o o o h यहाँ पर hydrogen present है यहाँ हमारे पास c s 3 present है जबकि यहाँ हमारे पास c 2 h 5 present है अभी हमने plus eye effect का increasing order study किया था कि plus eye effect किस तरह से increase करता है, तो हमने उसको study किया था कि methyl में कम होता है और ethyle group में कि जो plus eye effect है वो जाता है इसका महला जैसे जैसे alkyl group increase करेगा जो plus eye effect है वो increase करता चला जाएगा, sorry acid character decrease करेगा, क्यों decrease करेगा, क्योंकि देखो c s 3 अगर donate करेगा तो oxygen more electron negative है वो electrons को अपनी तरफ attract करेगा, oxygen hydrogen bond और ज़्यादा strong हो जाएगा और जितना ज़्यादा bond यह strong होगा, oxygen hydrogen का donation of hydrogen become difficult और अगर hydrogen ही बाहर नहीं जाएगा तो acid character नहीं होगा क्योंकि जो acid character है carboxylic acid का, that is because of loss of hydrogen, लेकिन यहाँ loss of hydrogen नहीं हो रहा, इसलिए acid character भी decrease होता चला जाएगा so on the basis of that order of plus eye effect we can say formic acid is a stronger acid in comparison to acetic acid and propanoid acid क्योंकि alkyl group increase करता जा रहा है और जैसे जैसे alkyl group increase करेगा acidic character यहाँ पर decrease करेगा चीक है, यहाँ तक एक और acidic character के लिए अपने section की बात करते है तो third जो section है हमारे पास यहाँ acid character के लिए वो hybridization है what is the effect of hybridization on the acid character तो hybridization की अगर बात करें तो हमने ध्यान रखना है कि अगर carboxly group के साथ एक ऐसा group carbon attach है जो sp hybridized है तो वहाँ पर acid character बढ़ जाएगा वो इसलिए है क्योंकि अगर मैं sp hybridization की बात करूँ तो sp hybridization में s character जाद है sp2 में उससे कम है और sp3 में हमें पता है 25% होता है sorry sp3 में 25% है sp2 के अंदर हमारे पास 33.3% है while in the sp hybridization the s character is 50% तो जितना ज्यादा हमारे पास s character होता है उतना ही ज्यादा वहां पर मैं बात कर सकता हूं कि electrons को withdraw करने का tendency होता है ठीक है क्योंकि sp hybridization में electron negativity क्या होगा ज्यादा होगा तो मैं कोई ज्यादा complex example यहाँ चूज नहीं करता है बड़े simple सा example हम यहाँ पर choose कर लेते हैं और वो example हमने लिया formic acid का benzoic acid का formic acid के structure की बात करें तो यह है benzoic acid है इस तरह से हम उसको represent कर सकते हैं और अगर acidic acid की बात करें तो इस तरह से हम उसका structure करें आप बात करते हैं hybridization की अब यहां carbon जो है hydrogen के साथ अटेच है तो कोई hybridization नहीं है ना sp ना sp-2 ना sp-3 यहां पर इस hydrogen के लिए मैं बात कर रहा हूं carbon के लिए hydrogen के लिए बात कर रहा हूं कि कोई भी hybridization यह आ पर नहीं कि यह carbon यहां जिस carbon के साथ attach है वो sp2 hybridized है और वैसे भी हमें पता है कि बेंजीन के अंदर जितने भी carbon है all carbons are sp2 hybridized सारे के सारे carbon sp2 hybridized होते हैं तो यहाँ sp2 hybridization है जबकि CH3 की अगर बात करें this CH3 is sp3 hybridized तो देखो कितना simple साथ चीज है formic acid के लिए तो already हमने study किया कि formic acid क्या है एक stronger acid की तरह act करते है जबकि benzoic acid sp2 character है यहाँ sp3 है तो sp2 के लिए acid character जाद होगा in comparison to sp3 तो इस चीज को हमें यहाँ पर ध्यान रखना होगा ठीक है जब acid character को हम compare करेंगे using hybridization कुछ और example लेते हैं तो एक और example हमने यहाँ पर choose किया और उस example के अंदर हमने already यहाँ पर hybridization को लिख दिया है कार्वाक्सलीक एसिड के साथ CS3 प्रेजेंट है तो यह जो CS3 है इसका hybridization sp3 है यहाँ पर कार्वाक्सलीक के साथ हमने अलकीन को choose किया अलकीन का हमें पता है कि जो hybridization है that is sp2 यहाँ हमने इसरी क्रेक्टर को बड़ा असानी से वहाँ पर explain कर पाते है कि एसरी क्रेक्टर क्या होगा एक और example मैंने यहाँ पर choose किया तो यहाँ देखो अगर देखते हो तो सारी चीजें almost same दिखाई दे लिए बस difference सिर्फ इनका है यह सारे के सारे examples जो हैं वो substitute benzoic acid के यहाँ पर हमने benzoic acid choose किया यहाँ पर para position पर OH attached है next example में OCS3 methoxy group present है जबकि यहाँ हमारे पास NO2 nitro group present है तो अगर मुझे इनका name करना हो then it is para nitro benzoic acid paramethoxy benzoic acid parahydroxy benzoic acid और इसका तो हमें पता ही है that simply it is benzoic acid अब यहाँ पर अगर acidic strength को हमें compare करना है तो हमें nature पता होना चीए NO2 OCS3 या OH का क्योंकि यह तो सारे इसका answer तुमने देना है चीक है तो comment box के अंदर इसका क्या order होना चीए वो order लिखके मेरे पास बेजना अगर किसी भी type का doubt है यहाँ पर यह अगर यहाँ पर नहीं समझा रहा तो किस तरह से arrangement करना है तो मुझे यहां comment box में बता देना मैं next video के अंदर सबसे पहले इस question का answer दूँगा और उसके बाद चलेंगे हम अपने next topic को लेकर जो कि काफी important होगा तो बात करेंगे chemical properties की और chemical properties को अभी हमने continue करना है तो काफी ध्यान से इन सारी चीजों को study करना okay friends thank you